Okay, so hope you all doing well with your preparations and I'm here with another video on the topic restriction enzymes and application based PYQs. तो चलिए बढ़ते फिर इस टॉपिक की तरफ। इस जो टॉपिक है ये मतलब IIT JAM, GATE, CSIR NET मतलब सबके लिए है, GATE भी, हाँ नीट के लिए नहीं है ये, ठीक है। और इसमें हम डिस्कस करेंगे नंबर या साइज ऑफ फ्रेगमेंट और प्रोबेबिलिटी वाले जो क्वेश्चंस आते हैं Restriction Enzyme के, उनके बारे में डिस्कस। और ये पार्ट वन है, और जो टाइप के क्वेश्चंस होते हैं वो पार्ट टू में आने वाले हैं। मैंने पूछा था टेलीग्राम पे तो दो बोला था कि दो पार्ट में लेके आओ, तो पार्ट वन इज here. तो सबसे पहले Restriction Enzyme होता क्या है, ठीक है ना। Restriction enzyme is a protein produced by bacteria that cleave DNA at specific sites along the molecule in the bacterial cell. Restriction enzyme cleave foreign DNA, thus eliminate the infecting organism. Actually मतलब सीधे सीधे बोला जाए ना, Restriction Enzyme है कैंची और वो काट देता है किसको, डीएनए को, सीधी बात, ठीक है। अब ये हेल्प कैसे कर, लास्ट लाइन यहाँ पे पढ़ा कि eliminating the infect, infecting organism, bacteria में है और इन्फेक्टिंग ऑर्गेनिज्म को मतलब एलिमिनेट कैसे कर पा रहा है, एलिमिनेट ऐसे कर पा रहा है। आपने पढ़ा होगा जब जो बैक्टीरिया फेज होता है वो बैक्टीरिया को इन्फेक्ट कर देता है, अपना डीएनए उसके अंदर डाल देता है, तो Restriction Enzyme उस डीएनए को कट करके छोटे छोटे पीसेस में कर देता है, जिससे कि वो इंटीग्रेट नहीं हो पाता, या फिर जो जिस काम के लिए उस अपने डीएनए आरएनए अपने एंजाइम्स को बैक्टीरिया के अंदर वो इंसर्ट करता है वायरस, वो काम नहीं कर पाते हैं वो। तो हेल्प करी ना, मतलब जो Restriction Enzyme है उसने हेल्प करी क्योंकि उसने सामने फॉरेन डीएनए को काट के छोटे छोटे पीस में कन्वर्ट कर दिया, जिसको वो मतलब डाइजेस्ट कर सकें जो भी उनका रहता है। तो ये मतलब, अ, इम्यूनिटी है उनकी, किसकी, एंजाइम, एंजाइम सॉरी बैक्टीरिया की इम्यूनिटी है, अ, बाहर जो इन्फेक्टिंग ऑर्गेनिज्म है उनके अगेंस्ट, ठीक है। तो अब दो टाइप के हमारे पास होते हैं, एक तो एक्सोन्यूक्लियस होता है और एक एंडोन्यूक्लियस होता है। एक्सोन्यूक्लियस क्या होता है कि ये पता क्या है, ये बाहर से काट देता है बस, ठीक है ना, ऐसे मतलब नहीं है। अब पता है क्या, बाहर से काट दिया मतलब शुरू होते ही काट दिया या अंत में काट दिया तो ज़्यादा दुख नहीं होगा तुम्हें, ठीक है ना। पहले ही काट के चली जाए या फिर आखिर में काटे तो दुख नहीं होगा, पर बीच में कई बार काटा तो बड़ा दुख होता है, नहीं है ना। बीच में अलग अलग जगह पे, यहाँ पे काट दिया, यहाँ पे काट दिया, यहाँ पे काट दिया, यहाँ पे काट दिया, तो दिक्कत आती है। अब क्या होता है ना, एक्सोन्यूक्लियस जो बाहर से काटता है वो सिर्फ स्टिकी एंड्स देता है, ओवर हैंगिंग पार्ट, वो अभी हम नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे ओवर हैंगिंग पार्ट क्या होते हैं। तो एक्सोन्यूक्लियस सिर्फ स्टिकी एंड्स देता है, एंडोन्यूक्लियस में ब्लंट एंड्स भी होते हैं और स्टिकी एंड्स भी होते हैं। ब्लंट एंड्स में सीधे होते हैं, कोई भी ओवर हैंगिंग पार्ट नहीं होता। मैं चलो दिखाई दे रहा हूँ, ये होता है ओवर हैंगिंग पार्ट, ये निकल से, लेजर पॉइंटर, ये चीज़, ये ये जो हमारा ये ए ए टी टी सी ये निकल रहा है ना, सी टी टी ए, ये ओवर हैंगिंग पार्ट है। यहीं पे अगर यहाँ पे क्या होता है ब्लंट एंड, तो बिल्कुल सेंटर में काटता है, बिल्कुल सेंटर में, ये दिखा रहा हूँ यहाँ पे, ये जी ए इधर नहीं जाता, यहाँ पे जी ए ए होता, यहाँ पे टी टी सी होता, ठीक है ना। उस वो ओवर हैंगिंग होता, वो कौन सा होता, ब्लंट एंड होता। ये स्टिकी एंड है, ये चिपचिपा है। चिपचिपा कैसे है, मतलब ये चिपक जाएगा ना वहाँ से जाके, ये इतना जो पार्ट एक्स्ट्रा लटक रहा है आगे जाके चिपक जाएगा। ऐसा काटा कि आपका यहाँ पे लटका, मतलब सॉरी यहाँ पे लटका रह जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे ब्लंट एंड्स में जो है, तो यहाँ पे सीधे सीधे काट देंगे, कोई मतलब कुछ नहीं लटका रह जाएगा। और यहाँ पे ओवर हैंगिंग हमारे पास लटकते हुए एंड्स आएंगे, वो एंड लटकते हुए दूसरे पे चिपक जाएंगे सीधे, ठीक है ना। मतलब देखो अगर खुद करके देखना, अगर दो पीस हों जो कि अलग अलग कटे हुए हों, मतलब खुरदुरे हो, खुरदुरी चीज़ को आपस में फंसाना आसान रहता है, अगर उसमें शेप्स बनी हो तो उसमें आपस में फंस जाता है, और बिल्कुल सीधा चिकना कटा हुआ हो ना तो नहीं फंसेगा ना आपस में, मतलब वहीं पे रहेगा, नहीं चिपका चिपक पाएगा। और पता है एक्सोन्यूक्लियस हमारा यही काम करता है कई बार, पता है क्या है, जैसे यहाँ पे ब्लंट एंड काट दिया, अब एक्सोन्यूक्लियस क्या आएगा, यहाँ पे एक स्टिकी एंड काट देगा, जिससे कि जो हमारी बाइंडिंग है ना दूसरे से वो ईजिली हो जाए। मतलब कई सारी ऐसी चीज़ होती है ना जो सिर्फ स्टिकी एंड से बाइंड करती हैं, ब्लंट एंड से बाइंड नहीं करती हैं, तो उसके लिए हम कई बार एक्सोन्यूक्लियस यूज़ कर लेते हैं। और हाँ, जो एंडोन्यूक्लियस है वो जो हमारा है वो सेफ्टी में यूज़ होता है, एक्सोन्यूक्लियस नहीं होता। क्यों नहीं होता कि भाई सीधी बात है ना, सामने वाला जीन आ रहा है, उस जीन को तुमने साइड बाय साइड, मतलब एक शुरू में काट दिया एक आखिर में काट दिया, उसे घंटा मतलब नहीं है, वो तुम्हारे डी जी एन मतलब डीएनए से आके बाइंड कर ही जाएगा ना, बीच का तो पूरा पोर्शन है उसके पास। पर एंडोन्यूक्लियस बीच में से दस बार काट दिया उसे, हानिकारक ज़्यादा हो गया ना, अब वो दस बार काट दिया तो इतने पीस बचे ही नहीं, वो कैसे करेंगे, और उसको उनको डाइजेस्ट कर लिया। तो एंडोन्यूक्लियस क्या करता है, बीच में से कहीं से भी जहां उसे अपना साइट मिल जाएगी, रेस्ट्रिक्शन साइट, वहां पे वो काट देगा। अब एक और चीज़ जो मोस्टली जो एंडोन्यूक्लियसेस होते हैं वो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को काटते हैं। आप कहोगे भैया ये क्या नई बला आ गई, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस क्या होता है? पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस ये होता है कि अगर आप five dash to three dash या three dash to five dash, मतलब कहीं से भी कैसे भी पढ़ें तो वो सेम होने चाहिए। जैसे हम यहाँ से पढ़ें जी ए ए टी टी सी और उल्टा पढ़ें जी ए ए टी टी सी, है सेम। सीधे पढ़ो चाहे उल्टा पढ़ो, दोनों तरीके से सेम आ रहा है ना, इसको कहते हैं क्या, पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस। तो मोस्टली Restriction Enzyme जो होते हैं, एंडोन्यूक्लियसेस जो होते हैं, वो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस को फाइंड करते हैं, अपनी स्पेसिफिक पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस साइट पर जाते हैं और उनको काट देते हैं। जैसे इको आर वन की क्या है, जी ए ए टी टी सी, ठीक है। अब नेक्स्ट पढ़ते हैं अपना। अब हमारे पास टाइप ऑफ क्वेश्चंस क्या आते हैं, ये तो हमने पढ़ लिया कि आरएनए मतलब एंडोन्यूक्लियसेस और एक्सोन्यूक्लियसेस और ब्लंट एंड स्टिकी एंड जो टाइप होते हैं Restriction Enzyme के। वैसे Restriction Enzyme के और भी टाइप होते हैं, टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3। इसकी डिटेल्स जो है ना आपको नेट पे मिल जाएगी, पढ़ सकते हो। अभी हम यहाँ पे ना कॉन्सेप्ट डिस्कस कर रहे हैं कि मतलब कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। तो वो चीज़ आप वहाँ से पढ़ लेना, वो इतना मतलब GATE में इतना डीप नहीं जाते हैं, पर तब भी एक बार पढ़ लेना, क्या ही जा रहा है, मतलब आ गया बाई चांस तो क्या पता। तो यहाँ पे टाइप ऑफ क्वेश्चंस के बारे में बात कर रहे थे, कौन कौन से टाइप ऑफ क्वेश्चंस होते हैं। सबसे पहला साइज है नंबर ऑफ फ्रेगमेंट, फ्रेगमेंट का साइज क्या है या कितने नंबर ऑफ फ्रेगमेंट बनेंगे अगर हमने काटा तो, ठीक है, तो ये पूछते हैं। या फिर प्रोबेबिलिटी, अगर एक पूरा डीएनए का सीक्वेंस दे दिया उसमें एक पर्टिकुलर सीक्वेंस आने की, यानी कि पर्टिकुलर जहाँ पे वो साइट आने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी। और आखिर होते हैं एक जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस बेस्ड क्वेश्चन होते हैं कि जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस का रिजल्ट दे दिया और उस हिसाब से बताओ कि जीन ऑर्डर क्या होगा या प्रोबेबिलिटी क्या होगी, मतलब अलग अलग तरीके क्वेश्चन पूछते हैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के रिजल्ट के बेसिस पे। तो अभी ये जो पार्ट 1 है इसमें हम ये पहले वाले दो करने वाले हैं और लास्ट पार्ट 2 में हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस बेस्ड क्वेश्चन करेंगे। तो सबसे पहले ये क्वेश्चन, ये 2017 में आया हुआ ये क्वेश्चन है, तो पेन निकाल लेते हैं हम अपना। तो यहाँ पे उन्होंने पूछा है कि अगर हमने इसका पार्शियल डाइजेशन करा दिया, देखो दो टाइप के डाइजेशन होते हैं, एक होता है कंप्लीट डाइजेशन। कंप्लीट डाइजेशन यानी कि जहाँ जहाँ पे मार्क है ना वो सारे कटेंगे, ये नहीं कि सिर्फ 2 के बी वाला काट दिया या 4 के बी वाला काट दिया, 7 के बी वाला या 10 के, नहीं, जहाँ जहाँ पे ये जो 3 रेस्ट्रिक्शन साइट है ना, 2 के बी पे एक रेस्ट्रिक्शन साइट है, एक 4 के बी पे, एक 7 के बी पे, हर जगह पे कटेगा। अगर ये मतलब अभी तो पार्शियल है, अगर ये कंप्लीट डाइजेशन होता तो कितने फ्रेगमेंट आते, 0 टू 2 एक 2 के बी का आता, एक 2 टू 4, 2 माइनस 4 कितना हो गया 2, एक और 2 के बी का आता, 4 माइनस 7 कितना हो गया आपका 3, एक आता अपना 3 के बी का, और 7 माइनस 10 अगेन 3, अपना आता कितना 3 के बी का, ठीक है। तो ये आते हैं हमारे पास चार अलग अलग, यानी कि या फिर दो ही मान लो, एक 2 के बी के और 3 के बी के, दो टाइप के फ्रेगमेंट ही मिलते हैं हमें। अगर कब, जब ये कंप्लीट डाइजेशन होता, पर ये कंप्लीट डाइजेशन तो नहीं हो रहा है, ये क्या हो रहा है पार्शियल डाइजेशन। पार्शियल डाइजेशन में क्या होता है ना, वो या तो पूरे फ्रेगमेंट में से कहीं कट नहीं मारेगा, या फिर वो सब पे कट मार देगा, या किसी दो पे या किसी एक पे, ठीक है ना, कुछ नास लेके सब कुछ तक सब जगह काट देगा वो, ठीक है ना, उसके मन के ऊपर है, मूड स्विंग्स हैं उसके। पार्शियल डाइजेशन में क्या है, Restriction Enzyme के मूड स्विंग्स, वो काटेगा तो काटेगा, पूरा काट देगा, नहीं काटेगा तो एक भी नहीं काटेगा, और मन करा तो बीच में दो या एक या कितने भी काट देगा, उसके मूड स्विंग्स हैं, तुम कुछ नहीं कर सकते। इसे क्या कहेंगे हम, पार्शियल डाइजेशन। कंप्लीट डाइजेशन में उसको कोई मूड स्विंग नहीं है, जहां दिखेगा वहां काटेगा, पूरे गुस्से में जहां दिखा तुमने साइड दिखाई और वहां वो उसने काटा।
ठीक है। तो अब पार्शियल डाइजेशन में क्या होगा, मान लेते हैं सिर्फ टू के बी पे एक कट लगा, तो टू के बी पे कट लगा तो एक ये फ्रेगमेंट आ जाएगा और एक ये वाला फ्रेगमेंट आ जाएगा। तो कितना हो गया, एक हमें दो के बी का फ्रेगमेंट मिला, एक हमें टेन माइनस टू कितना हो गया हमारे पास, एट के बी का फ्रेगमेंट मिला, ठीक है। अब मान लेते हैं फोर के बी पे काटा, तो फोर के बी पे काटा तो एक ये फ्रेगमेंट हो गया और एक ये फ्रेगमेंट हो गया। तो हमें कौन कौन से मिले, एक फोर के बी का मिला और फोर माइनस टेन एक सिक्स के बी का मिल गया। अब मान लो सेवन के बी पे काटा तो एक ये सेवन के बी वाला इतना हुआ और एक ये सेवन टू टेन के बी वाला मिल गया। तो हमें क्या मिला, एक सेवन के बी और एक यहाँ पे टेन के बी के लिए हमें थ्री के बी का मिल गया, मतलब बचा हुआ ये थ्री के बी हुआ ना, सेवन माइनस टेन, और यहाँ से zero to seven, seven K B का, ठीक है। अब मान लेते हैं ये तीन पे, अब उसने टू और फोर पे दो जगह पे कट मार दिया, तो हमें कौन कौन से मिले, एक टू के बी वाला मिला, एक अगेन टू के बी वाला मिला और एक ये एट के बी वाला मिल गया, मिला। अगर हम मान लेते हैं उसने फोर और सेवन के बी पे कट मार दिया तो हमें कौन कौन से मिलेंगे, zero to four K B, four to seven K B और सेवन टू टेन के बी। ये हो गया तीन, ये हो गया फोर माइनस सेवन कितना हो गया आपका सेवन, ये अगेन यहाँ पे तीन और जीरो टू फोर कितना हो गया आपका, यहाँ पे आपको कितना मिल गया चार के बी, ठीक है। ये ये कट मार दिया उसने। अब ये मान लो कि उसने एक कट दो के बी पे मारा, एक कट सेवन के बी पे मारा, तो एक कितना हो गया, एक zero to two K B, two to seven K B, seven to ten K B, हो गए तीन। जीरो टू टू के बी वाला टू, टू टू सेवन के बी वाला क्या हुआ seven minus two that is five K B. और एक यहाँ पे कट मार दिया, कहाँ पे कट मार दिया, आ, बचा हुआ ये हमारे पास आ गया सेवन टू टेन, यानी तो ये देखना सर टू के बी भी मिल गया हमें, थ्री के बी भी मिल गया, फोर के बी भी मिल रहा है, यहाँ पे फोर के बी मिला ना, टू के बी मिला ना, थ्री के बी मिला ना, फाइव के बी मिला ना, यहाँ पे ये देखो फाइव के बी मिला ना, सिक्स के बी अभी नहीं मिला है, देखो निकालते सिक्स के बी भी निकालते हैं, एट के, हाँ सिक्स के बी क्यों नहीं मिला, यहाँ पे मिला ना, देखो फोर के बी काटा तो हमें बाकी का मिला सिक्स के बी का, अगर हमने सेवन के बी पे काटा तो हमें तीन के बी का मिला ना, यहाँ पे एट के बी का, यहाँ पे हमने दो के बी का काटा था तो एट के बी वाला यहाँ पे एक्स्ट्रा मिला ना, और टेन के बी का तो भाई उसके मूड स्विंग्स बताया ना, वो एक भी नहीं काटेगा, मन ही नहीं है उसका, बहुत आलस है, नहीं काट रहा वो, तो एक पूरा टेन के बी वाला भी हमें मिल गया यहाँ पे। तो क्वेश्चन सा क्वेश्चन आंसर सही हुआ ए वाला। पार्शियल डाइजेशन में हमें two three four five six seven eight ten हर टाइप, हर के बी के हमें मिल जाएंगे, ठीक है ना। और अगर वो होता, क्या होता यहाँ पे, अगर कंप्लीट डाइजेशन लिखा हुआ होता तो हमें क्या क्या मिलता, टू टू थ्री थ्री, यानी ओनली एक टू के बी और एक थ्री के बी, ये दो अलग अलग टाइप के हमें फ्रेगमेंट मिलते बस, और कोई फ्रेगमेंट हमें नहीं मिलता। पर अभी क्या है, पार्शियल डाइजेशन, क्या है, मूड स्विंग्स, मूड स्विंग्स है, कहीं भी कैसे भी कितना भी काटेगा या कुछ भी नहीं काटेगा, ठीक है। तो ये हमें पता चल गया फ्रेगमेंट का नंबर या साइज कैसे निकालते हैं, कितने, अब ये बताओ कितने नंबर ऑफ फ्रेगमेंट्स हुए, कितने नंबर ऑफ फ्रेगमेंट कट सकते हैं। देखो एक दो के बी वाला कट सकता था, एक दो तीन चार पाँच छः, छः तो यही हो गए, मतलब ये तो एक तो ये देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ तो हमें सीधे सीधे देख रहे हैं कि आठ अलग अलग तरीके के फ्रेगमेंट हमें कट के मिल सकते हैं, ठीक है। अब दो के बी वाला दो फ्रेगमेंट मिल सकते हैं, देखो ए जीरो टू टू के बी वाला भी, टू टू फोर के बी वाला भी एक फ्रेगमेंट मिल सकता है, ठीक है ना। नंबर ऑफ फ्रेगमेंट कितने मिल सकते हैं अगर हम काटें यहाँ यहाँ पे, तो ये चीज़ हम यहाँ से निकाल सकते हैं। टोटल एट एट फ्रेगमेंट्स मिल रहे हैं ना, ये वाला ये वाला ये वाला ये वाला, और साथ में ये भी निकालेंगे जीरो टू टू के बी वाला, टू टू फोर के बी वाला, ये दो फ्रेगमेंट अलग अलग हो गए, फोर टू सेवन के बी वाला, ठीक है ना। सेम साइज के अलग अलग फ्रेगमेंट भी तो मिल सकते हैं। जब हमें नंबर काउंट करना होता है ना, हमें सारे फ्रेगमेंट काउंट करने पड़ते हैं अलग अलग साइज के, ठीक है। इसके ऊपर एक क्वेश्चन है जो कि आपको प्रैक्टिस करना होगा, वो मैं लास्ट में बताऊंगा। वो आपको, आप मुझे नेक्स्ट मतलब या तो मैं करवाऊंगा या आप मुझे Telegram Channel पे बताना आपका क्या आंसर आया उसका, ठीक है ना। और नेक्स्ट वीडियो में वो आपको सॉल्व करवा दूंगा मैं, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन एक हो गया, एक मैं आपको प्रैक्टिस के लिए दूंगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, प्रोबेबिलिटी बेस्ड क्वेश्चन कैसे आते हैं, ठीक है ना। ये वाला क्वेश्चन बता रहा हूँ, इसमें ऑलमोस्ट हर पार्ट प्रोबेबिलिटी बेस्ड क्वेश्चन का कवर हो रहा है, ठीक है। सबसे पहली बात, हमें एक बैम एच वन दिया है जो कि एक हेक्सा कटर है। हेक्सा कटर क्या है? सिक्स न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस पे कट मारता है। इसके न्यूक्लियोटाइड सीक्वेंस क्या क्या है? G G A T C C. अब हमें दिया हुआ है, क्या दिया है? फोर्टी परसेंट जी सी कंटेंट है। फोर्टी परसेंट जी सी कंटेंट क्या है, मतलब क्या है? एटी कंटेंट कितना होगा? सिक्सटी परसेंट। कितना होगा? सिक्सटी परसेंट। तो ए कितना होगा? थर्टी परसेंट। टी कितना होगा? थर्टी परसेंट। जी सी कितना होगा? कितना? ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट। जी कितना होगा? ट्वेंटी परसेंट। और सी कितना होगा? ट्वेंटी परसेंट। तो ये हमने निकाल लिया twenty percent, twenty percent, thirty, thirty, ये हमने निकाल लिया। अब हमें क्या दिया है? बैम एच वन एक हेक्सा कटर है with sequence G G T G G A T C C and है फोर्टी परसेंट जी सी कंटेंट। तो हमने कंटेंट निकाल लिया, जी का कितना है, सी का, ए का और टी का कंटेंट हमें पता चल गया। Find the average size of fragment obtained from the restriction digestion. अगर रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन करा तो फ्रेगमेंट साइज कितना होगा? फ्रेगमेंट साइज कैसे निकालेंगे कि ये पूरा फ्रेगमेंट है, एक डाइजेशन यहाँ पे हो रहा है, एक यहाँ पे हो रहा है, तो इसका साइज कितना होना चाहिए, एवरेज साइज कितना होगा, ये पूछ रहा है। तो हमें क्या निकालना पड़ेगा? इसके बीच की डिस्टेंस। इसके बीच की डिस्टेंस निकालने के लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा? क्या होगा कि अगर हम इसकी प्रोबेबिलिटी निकालें जी जी ए टी सी सी, एक फ्रेगमेंट के अंदर इसके अकर होने की अब अगर प्रोबेबिलिटी निकाल लें तो क्या हमें ये नहीं मिल जाएगा? मतलब एक रेस्ट्रिक्शन साइट आएगी, एक कट तो हमें चाहिए ना प्रॉपर, किसी भी साइज के लिए एक कट तो चाहिए हमें। तो ये कट हम निकालें तो ये कट कितना बड़ा सीक्वेंस होगा, उसके बाद जाके अगला कट आएगा, ये अगर हम निकालना है, ठीक है ना, दो कट के बीच का सीक्वेंस निकालना तो हमें पता चल जाएगा ये। तो हमें क्या निकालना पड़ेगा? इसके अकर होने की प्रोबेबिलिटी।
किसके, G G A A G G A T C C के डीएनए में अकर होने की प्रोबेबिलिटी कितनी है वो हमें निकालनी पड़ेगी। ठीक है, अब इसकी प्रोबेबिलिटी कैसे निकालेंगे? अब जी के अकर होने की परसेंटेज कितनी है, ट्वेंटी परसेंट, यानी कि टू बाय टेन, जी के two by ten, A three by ten, again T three by ten, C two by ten, again C two by ten. अब इनमें क्या लगा है, हमें सब चाहिए और नहीं है, जी और जी नहीं है, यहाँ पे जी एंड जी है, and A and T and C and C. अगर एंड है तो क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन। क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन। अगर यहाँ पे और होता जी और जी और ए और टी और सी, पर और नहीं है ना, हमें पूरा सीक्वेंस सेम चाहिए ना, तो हमें सबके सब चाहिए। ये ऑप्शन नहीं है कि हमारे पास जी आ जाए, अरे नहीं नहीं ये वाला जी ले लेंगे, ये जी नहीं है तो ए आ जाए तो भी काम चला लेंगे, नहीं टी आ जाए तो भी काम, काम नहीं चला रहे हम, हमें सबके सब चाहिए यहीं यहीं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या आएगा, एंड, एंड आएगा तो क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन, किसमें, सबकी प्रोबेबिलिटी में। ठीक है, तो इसको मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो क्या हुआ हमारे पास, two multiply two multiply three multiply three multiply two multiply two, कितना आ गया मेरे पास, मैंने अभी कैलकुलेट करा वन फोर्टी फोर आ रहा है। एक बार फिर से आप अपनी तरफ से चेक करके देखो, टू जी के लिए, अगेन टू जी के लिए, उसके बाद थ्री ए के लिए, उसके बाद फिर टी है हमारा ए के लिए, उसके बाद फिर अगेन सी और सी है हमारा किसके लिए, टू और टू सी सी के लिए। ठीक है, तो two multiply two multiply three multiply three multiply two multiply two, that is one forty four divided by ten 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 ten, मतलब one two three four five six, total कितना हो गया, टेन टू द पावर सिक्स। अब हमें क्या पता चला ये इसकी प्रोबेबिलिटी क्या है, one forty four into ten to the power six. पर हमें क्या निकालनी है प्रोबेबिलिटी कि एक बार अगर होने की हमें पूछा है, अब इसके तुम वो कैसे निकाल लोगे, क्या एंजाइम का साइज, मतलब वो सॉरी रेस्ट्रिक्शन डाइजेशन, वो फ्रेगमेंट का साइज कैसे निकालोगे, चलो वो भी बताते हैं। पहले इसको इरेज कर दें, हमारे पास जगह नहीं है, इरेज और लिंक और पेन, तो यहाँ पे सॉरी और ओके, तो हमारे पास क्या आया था, one forty four divided by ten to the power six, ये आया था ना, ऐसे ही कुछ आया था हमारे पास। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, हमें क्या प्रोबेबिलिटी हमें क्या पता है, हमें एक बार चाहिए, equals to multiply by x.
ये है। अब ये कहोगे ये one equals to one forty four multiply by ten to the power six into x कैसे आ गया, ठीक है। तो ये ऐसे आ गया। क्या होता है कि हमें क्या चाहिए, इसको अगर हम क्या कर लें, चलो और दूसरे तरीके से समझाता हूँ। अगर हम ये कर लें कि one forty four upon ten to the power six, यानी कि ये बताना क्या चाह रहा है कि ten to the power six अगर मतलब उसका साइज है, किसका फ्रेगमेंट का साइज है, तो वन फोर्टी फोर टाइम्स आएगा। पर हमें चाहिए कि एक बार चाहिए हमें, तो वन फोर्टी फोर टाइम्स चाहिए नहीं, इसको रिवर्स कर ले रहे हैं, ten to the power six divide by one forty four, ठीक है। जरा करके देखो, ten to the power six divided by one forty four, तो क्या आ रहा है मेरे पास, जो आ रहा है वो आ रहा है six point nine four four point four, यानी कि सिक्स पॉइंट नाइन के बी, यानी कि फ्रेगमेंट का साइज हमें कितना चाहिए, six point nine K B of fragment का हमें साइज चाहिए, तब जाके हमारे पास एक बैम एच वन की साइट आएगी। यानी कि अगर हम मान के चलें कि एक बैम एच वन की साइट यहाँ पे है, तो इसको छोड़ने के बाद अगर हम सिक्स पॉइंट नाइन के भी दूर चलेंगे तो हमारे पास वो आंसर क्या आएगा, एक और बैम एच वन की साइट आ जाएगी। क्यों? क्योंकि एक बैम एच वन की साइट एक डीएनए में अगर होने के लिए उसको कितना साइज चाहिए, सिक्स पॉइंट नाइन के बी। कितने साइज बाद आएगी, सिक्स पॉइंट नाइन के बी के बाद वो दूसरी बैम एच वन की साइट आएगी। या फिर हम ये बोल सकते हैं कि इसको अगर हम वापस उल्टा करके देखें तो one divided by six point nine K B लिख सकते हैं इसको, सिक्स पॉइंट नाइन के बी, यानी कि वन एक बार आएगी कितने में, सिक्स पॉइंट नाइन के बी में। कितनी बार आ रही है, एक बार आ रही है, ठीक है ना। टेन टू the power six में वन फोर्टी फोर टाइम्स आ रही थी, तो आ, कितनी एक बार कितनी बार में आएगी, सिक्सटी नाइन के बी में। इसको ऐसे भी कर सकते थे, जैसे ये देखो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन one forty four times आ रही है कितने में, ten to the power six में। तो हमें कितनी बार चाहिए, एक बार चाहिए, तो कितनी बार में आएगी, एक्स में आएगी। तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, ten to the power six divided by one forty four. ऐसे कर लो, ठीक है ना। Ten to the power six divided by one forty four, हमारे पास एक्स की वैल्यू आ गई कितनी, सिक्स पॉइंट नाइन के बी। यानी कि सिक्स पॉइंट नाइन के बी में B M BAM H one एक बार मिलेगा हमें। यहाँ पे हम मान ले रहे हैं एक बैम एच वन की साइड पहले से है, अब दूसरी हमें कब मिलेगी, सिक्स पॉइंट नाइन के बी के बाद, सिक्स पॉइंट नाइन के बी के बाद एक बार मिलेगी। तो जब ये दोनों पे कटेंगे तो इसका साइज कितना आएगा, सिक्स पॉइंट नाइन के बी। ये चीज़ समझा? अगर अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है ना, मेरे को डीएम करना, मैं और फिर और अच्छे से, या मतलब टेलीग्राम पे बोल देना, और चीज़ समझा दूंगा क्या समझ में नहीं आ रहा है, कमेंट करके बताना या फिर मेरे को टेलीग्राम पे भेज देना, ठीक है ना, मैं बता दूंगा।
मेरे ख्याल से कि क्लियर हो जाना चाहिए। उसके बाद ये है आपके पास दो प्रैक्टिस क्वेश्चंस। इस वीडियो को यहाँ पे पॉज करो, इनका स्क्रीनशॉट लो और अपने पास रख लो, इनको सॉल्व करने का ट्राई करो और इसका आंसर मुझे बताना, ठीक है, क्या आपका आंसर आ रहा है, ठीक है। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट वाली वीडियो में इसको सॉल्व करेंगे। अब जैसे यहाँ पे ना देखो सेल वन की जो हमें साइट है ना, मैंने ये नहीं बताया हेक्सा कटर है या फिर टेट्रा कटर, मतलब फोर कट पे, मतलब फोर साइज का क्या है, छः के सिक्स बेस पेयर का है या फिर फोर बेस पेयर का है, ये इसका ओरिजिनल वो क्या है, ठीक है ना। तो ये चीज़ ना आपको कुछ जो कॉमन होते हैं ना वो याद रखना पड़ता है। ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का क्वेश्चन है, ये वाला जो है, ये जो सेकंड क्वेश्चन है सेल वन वाला, ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का क्वेश्चन है, ठीक है। तो कुछ के आपको याद, जैसे इको आर वन हुआ, सेल वन हुआ, हिंद हुआ, हिंद थ्री हुआ, बैम एच वन हुआ, तो ये कुछ चीज़ें हैं ना इनके तो मैं आपको याद रखने पड़ेंगे कि ये फोर बेस पेयर वाला कटर है, सिक्स बेस पेयर वाला कटर है, एट बेस पेयर वाला कटर है, तो उससे आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है ना। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, वहाँ पे हमारे पास परसेंटेज थी कि इतना परसेंट होगा, यहाँ पे हमें क्या दिया है, divided in equal proportion, equal proportion में डिवाइड है। तो सोचो क्या लगेगा, कुछ सोचना मैं नहीं बताऊंगा, मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। एक ये क्वेश्चन है, ये भी बहुत आसान क्वेश्चन है, मैं ऑलरेडी मैं पहले करवा चुका हूँ, मतलब ये आसान नहीं है, सॉरी, ये थोड़ा टफ क्वेश्चन है बजाय जो मैंने पहले करवाया था। और ये वाला जो सेकंड क्वेश्चन है ये थोड़ा आसान क्वेश्चन है जो मैंने पहले करवाया, उसमें मेरे ऑलरेडी सारे कॉन्सेप्ट मैंने आपको क्लियर कर दिए। बाकी नेक्स्ट वीडियो में ये दोनों क्वेश्चन भी हम कवर करेंगे, उसके बाद फिर हम जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कवर करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो यही था आज की वीडियो के लिए, बाकी मिलते हैं फिर आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप मेरे को Instagram पे फॉलो कर सकते हो, Linkedin पे फॉलो कर सकते हो, और बाकी कमेंट करके बताना आपको कोई भी दिक्कत आए, कुछ भी हो, या आपको समझ में नहीं आ रहा है, या फिर क्या वीडियोस में और बना सकता हूँ, क्या टॉपिक आपको समझ में नहीं आते हैं वो बताना, उनके ऊपर वीडियो बनाने का ट्राई करेंगे। और हाँ भाई, हमारा Telegram Channel है यार, फॉलो करो, मतलब ज्वाइन करो, फॉलो भी नहीं करना, ज्वाइन करो, वहाँ पे क्विज भी है, स्टडी मटेरियल भी मिलेगा, सब कुछ मिल रहा है, क्या दिक्कत है यार ज्वाइन करने में, ठीक है ना, वो ज्वाइन करो। और मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट पार्ट के साथ, और थैंक यू, बाय।